आज का लेक्चर में हम आगे का स्टेप समझते हैं, तो 16 नंबर में लिखा है body armor round का mark करें, स्लीव लगाते हैं तब 0.25 और 1.0 का margin लेकर शिलाई किया जाता है, यही शिलाई mark body armor का माप होता है, यानि यहाँ पर दाप्टिंग में समझें 16 नंबर body armor round का mark, यानि आगे और पि पिछे का आर्मोल मापने पर जो टोटल माप आता है वही बोड़ी आर्मोल का माप बनता है सोलर सिलाई से अपर चेस्ट राउंड का सिलाई मार्क तक आर्मोल को मापना है जब हमें स्लीव लगाना हो तब हम जितना दबाव लेते हैं उतना ही दबाव का मार्क यहाँ पर सबसे पहले कर देना है स्लीव लगाते वक्त हम 0.251 पॉइंट का दबाव लेते हैं तो यहाँ पर आपको उतना मार्क कर देना है ये पिछे का अर्मुल का हमने मार्क कर दिया है अब हमें आगे का अर्मुल का सेफ के एकोडिंग 0.251 पॉइंट का मार्जिन लेकर ये सिले मार्क करना है जैसे हमें पता है कि यहाँ पर सिले का दबाव इतना आने वाला है तो भी यहाँ पर बीना मार्क किये हुए हमें इसको इस प्रकार से नापना नहीं है जैसे आपने बहुत ज्यादा प्रेक्टिस की आपका अनुबाव बहुत ज्यादा हो जाए तब आप ये तब का मार्क ना करते हुए यहाँ पर डाइरेक्ली आप नाप सकते है लेकिन यहाँ पर हम सिख रहे हैं तो फिर आपको इसी प्रकार से आपको पहले डेश मर्क कर देना है और बाज में ही यहाँ पर टोटल आर्मोर राउंड का नाप लेना है सबसे पहले यहाँ पर हम समझ लेते हैं मेजर मेंड चार्ट में इसका जो बोड़ी आर्मोल है 16 नमबर पर देखे तो बोड़ी आर्मोल राउंड है 16 इंच ये जो बोड़ी आर्मोल हम नापेगे तो वो जो बोड़ी आर्मोल है 16 तो आना ही चाहिए उससे कम नहीं होना चाहिए साड़े सोला इस तक हो तो वो चल जाएगा लेकिन सोला से कम बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए तो उसी प्रकार से हम यहाँ पर नापते हुए देखते है सबसे पहले बेक पाट का सिलाई से हमें बेक आर्मर राउन को नापना है तो यहाँ पर ना पाया है साड़े साथ और एक पॉइंट अब यह जो साड़े साथ एक पॉइंट है उसको वापिस यहाँ पर सोलर की सिलाई से रख देना है और यहीं से हमें आगे का आर्मर राउंड को नापना है दो देखें यहाँ पर बोरी अर्मर राउन का नाप आया है 16.25 सवा 16 इंच ठीक उसी को यहाँ पर डाप्टिंग में हम समझते हैं डाप्टिंग में भी जो मार किया हुआ है ठीक उतना ही नाप होना जरूरी है यहाँ पर भी साड़े साथ एक पॉइंट को रखते हुए आगे का अर्मर राउन को नापना है तो यहाँ पर भी सवा 16 इंच है जैसा यह डाप्टिंग है उसी के एकोरिंग यहाँ पर कपड़े में मार्क होना जरूरी है तबी आपको पता चलेगा कि आप जो प्रेक्टिस कर रहे है वो सही है या नहीं सबसे पहला हमने जो आर्मर राउन का नाप किया था कटिंग वाला नाप और उसके बाद यहाँ पर हमने नाप किया है बोडी आर्मर राउन का नाप 17 नमबर में लिखा है अब sleeve cross check method के अनुसार मापना है इसे पता चलेगा कि body arm around और side में सही fitting आएगा या नहीं और ये भी लिखा है इसके लिए sleeve cross check method का drafting समझना है अब sleeve cross check method क्या है उसको ध्यान से समझे यहां हमें इस तरह से mark करना है कि जैसे हम बाजू cutting करने के लिए mark करते है यानि यह जो draw किया है वो वही है जो हमें आगे जाकर sleeve cutting करना है हमारा जो basic cutting होता है उसमें यही होता है कि बस यहां पर armor round का नाप हो गया अब सिद्धा हम cutting करने लगते हैं उसके बाद sleeve cutting करने के बाद जब हम सिलाई करते है तब बाजू का shape होता है वो कितना cross आता है कितना सिद्धा आता है वो हमें बाद में पता चलता है लेकिन उसी को हम sleeve का cutting करने वाला mark पहले से करके समझ ले तो हमें पता चलेगा कि armor round में सही fitting आएगा या नहीं तो उसके लिए यहाँ पर हमने जो theory में समझाया है ठीक उसी तरह आपको follow करना है इसमें लिखा है upper chest body map 36 inch तक है तो बाजू की लंबाई 4.5 inch के साथ मोहरी का map ले यानि यह जो sleeve cross check method है वो short sleeve का measurement आपने लिया हो उसी में नापा जाएगा तो जैसे यहाँ पर हमने short sleeve का नाप लिया है वेसे ही आपको हर कोई customer का चाहे उसको off solar बनाना हो sleeveless बनाना हो तो भी short sleeve का नाप उनका लही लेना चाहिए अब हम आगे का point समझते हैं इसमें लिखाए अपर chase board map 36.50 से 38.50 है तो बाजु की लंबाई 5 इच के साथ मोरी का ले और आगे लिखाए अपर chase board map 39 इच या उससे ज्याधा है तो बाजु की लंबाई 5 इच के साथ मोरी का माप ले और last में लिखा है यहां हमें इस तरह से मार्क करना है कि जैसे हम बाजू कटिंग करने के लिए मार्क करते हैं तो अब आगे समझते हैं step by step मार्किंग को follow करें तो पहला number है पहले कटिंग करने का मार्क करें यहां पर हमें 4.500 की लंबाई का माप लेना है पहले यहां पर थोड़ा दुरी पर यह जो मार्क किया है उसे थोड़ा नीचे की ओर आपको एक टिक मार्क कर देना है यह cutting करने वाला नाप हुआ जिसे यह एक number में है यह cutting mark उसके बाद दूसरे number में लिखा है अब सिलाई mark करें तो यहाँ पर दो number में लिखा है सिलाई mark तो यहाँ पर आपको एक tick mark कर देना है सिलाई mark हमने यहाँ पर 0.251 point उतना ही लेना है तो उतना tick mark कर देना है और जो cutting करने वाला नाप है वहाँ पर आपको एक सिधा मार्क कर देना है अब तीन नमबर में लिखाए अब बाजू की लंबाई का मार्क करे बाजू की लंबाई यहाँ पर साड़े चारीच है तो हमें यहाँ पर साड़े चारीच पर मार्क करना है जैसे इसमें समझाया साड़े चारीच और यहाँ पर एक सिधा मार्क है वेसे ही यहाँ पर एक सिधा मार्क कर देना है अब उसके बाद चार नंबर में लिखाए अब केफ हाइट का मार्क करें केपाइट की ज्यादा महीति के लिए बाजु कट्टिंग का पेपर डाप्टिंग देखे और समझे यहाँ पर जिस परकार से यह जुग हमें सलीव काटना हो उसी के according यहाँ पर हमें समझना है तो जैसे हम यहाँ पर इस प्रकार से इसको फोल करें ठीक उसी तरह यहाँ पर मारक होगा तो यहाँ पर देखें बाजू की केयापाइट के लिए अलग-अलग मापको उदाहरन का जरीय समझते है इसमें लिखा है बोडी माप अपर चेस्ट में जितना लोजिंग रखते है उस हिसाब से केयापाइट का माप कौम या ज्यादा बनता है तो यह स्पेसेली केयापाइट के लिए हमने एक वीडियो बनाया है उसको आपको समझना है तो आपको और ज्यादा अच्छे तरह से समझ में आ जाएगा यहाँ पर हम सोट में समझते है कि बोडी माप अपर चेस्ट 35 इंच है अगर 35 में बिना लोजिंग बना है तो उसका 35 आंस्वर आएगा उसका दस्वा बाग करेगे तो 3.5 इंच केयापाइट बनेगा ठीक उसी तरह अपर चेस्ट में 5 इंच लगाते है तो 40 इंच नाप बनता है उसका दस्वा बाग करते है तो 4 इंच समझ कश रहेंगे कीयापाइट भी बढ़ती रहेगी, अपर चेस्ट में लुजिंग कम होता जाएगा, केपाइट भी कम होती जाएगी, यहाँ पर जो केपाइट है, वो सिर्फ और सिर्फ एक रेगुलर बाजू के लिए है, यानि हम जो क्रोस हाथ का जो स्लीव बनाते है वही यहाँ पर दिवाइट डस करते है, तो वो केपाइट बनता है, तो अब यहाँ पर हम स्लीव डापिंग में समझें यह दो नमबर में लिखा है, केपाइट तो जहाँ पर यह जो कटिंग करने वाला नाप होता है, वहीं से यह केपाइट का नाप लिया जाता है, साड़े से यहाँ पर हमें मार्क करना है तो से क्रोस यही है वाजु क॥ लाइन बनता है वह कितना ख्रोष है अगर जो इस्कborne त्क्रोस अगर बता रहा है तो समझ लेना है कि यहां पर cloudy का औरमोल की तरफ से यहां पर जोल आएगा यानि यह बody armor round और upper chest लूज हो सकता है वो हमें बताता है अगर यह इस प्रकार से सिदा आता है तो भी समझ लेना है कि यहां पर source chest का जो नाप है वो टाइट हो रहा है या फिर बोडी आर्मराउन का जो नाप है वो 16 की जगर 15 इंच आया हो तो यहाँ पर यह सिधा सेप बनता है लेकिन यहाँ पर थोड़ा भहुत मार्किंग करके हमें सिर्फ समझना है कि यहाँ पर यह जो क्रोस आता है वो कितना इंच तक आता है पूरा तो 4.5 इंच की लंबय पर बाजू की मौरी का नाप है 12.5 इंच तो यहाँ पर हमें 12.5 का आधा करना बता है सवा 6 इंच नाप बनता है तो उतना ही नाप को आपको यहाँ पर भी मार्क कर देना है जिसे यहाँ छे नंबर में बताया है यहाँ पर और निचे की लाइन पर आपको एक मार्क कर देना है और इस प्रकार से आपको सिधा सेप कर देना है अब उसके बाद साथ नंबर में लिखा है अब के फाइट की लाइन पर जो सिधा मार्क किया हुआ है वहां से बाहर की तरफ 0.50 इंच का मार्क करके उसको बाजू की मोहरी का मार्क के साथ जोइंट तो बमें यहाँ पर यह जो सिजा मार्क है वहाँ से आजा इंच की दोरी पर एक मार्क करना है और यह मार्क को बाजो की मोरी का मार्क से मिला देना है तो जैसे ही यहाँ पर डाप्टिंग में है ठीक वेसे ही यहाँ पर मार्क बनना जरूरी है अब आगे का पॉइंट समझे ब्लाउज में आगे का आर्मर राउंड 7.45 और 1 पॉइंट है उसमें से 0.25 माइनस करने पर 7.5 और 1 पॉइंट रहेगा सोलर की सिलाई से जो कटिंग करनेवाला आलम राउंड है जो 7.75 और 1.00 जो नाप आया है उसमें से 0.25 मैनिस करने पर 1. instagram और 1.00 गाजरद आप यहां से नापते हुए यह 1,5 इंच क्रोज से उसके अंदर आता है या नहीं वो देखना उता है तो यहां पर नापते हैं सबसे पहले साड़े साथ और एक पोईंच को निज्चे के तरफ आपको मिला देना है अब मेसर तेप को गुमाए और देखे तो यहां पर साड़े साथ और एक पोईंच पू अच्छा बनने वाला है अगर यही मार्क आदा इच से बाहर की तरफ इस प्रकार से अगर ज्यादा चला गया होता तो समझे कि वह ज्यादा गया तो यहां पर जब हम लाश में ब्लावुद का सिलाई करेंगे तब स्लीव का मोरी को जोड़ते वक्त इस प्रकार से क्रोश सिल जो हमारा साड़े साथ और एक पॉइंट नाप आ रहा है तभी ब्लावुद का फिटिंग अच्छा आ सकता है और यह कंप्लेट होने के बाद ही हम ब्लावुद के बेक पाट को कटिंग कर सकते हैं जब तक यह नाप हमारा क्लियर नहीं हो जाता तब तक हमें केंची आत्मे नहीं लेना है ब्लावुद कटिंग नहीं करना है चाहे बले कटिंग करने वाला आर्मोल और बोडी आर्मोल राउन मिल गया हो वो परफेक्ट भी हो फिर भी हमें सोर स्लीव क्रोश चेक के अनुसार यह नाप एक बार चेक करना जरूरी है यहां पर यह जो नाप आया है सा स्लीव क्रोश चेक का जो हमने आद लेशन समझाया वो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा और साथ में यह भी समझे कि सबसे पहले फ्लंट आर्मोल राउन का जो कटिंग करने वाला मार्क है वो अगर आर्मोल राउन चार्ट के अनुसार मिल जाता है फिर उसके बाद बोडी आर्मोल राउन बोडी नापकी एकोडिंग मिल जाता है फिर यहाँ पर तीसरा जो स्टेप है स्लीव क्रोश चेक मेथड जो अभी हमने आपको समझाया वो भी यहाँ पर मिल जाता है यानि यह तीनो स्टेप अगर परफेक्ट तरीके से मिलता है तब भी हमें ब्ला करता है कि आपने अपर चेस्ट में कितना लुजिंग लगाया है अपर चेस्ट में अगर हमने दो इंच लुजिंग लगा दिया होता तो यहाँ का बोडी आर्मोल राउंड जो है वो भी बढ़ जाता और यह जो कटिंग करने वाला आर्मोल राउंड है वो भी बढ़ जात कि यहां पर जो लाएगा अगर इस प्रकार से क्रोश से पाता है हम क्या करते हैं कि अगर इसा क्रोश है तो वापिस यहां पर हम सिले लगाते हैं तो वही सिलाई यहां से इधर लग जाती है तो इसी प्रकार से आपने बने हुए ब्लाउज में सिलाई लगाई होगी तो यह जो समस्या बाद में आई वो समस्या ना आए इसलिए यहाँ पर जो तीनों स्टेप है कटिंग करने वाला आर्म राउन बोडी आर्म राउन और यह स्लीव क्रोस्टेक में थड़ यह तीनों को आपको एक जम परफेक्ट तरीके से उसको पॉइंट टू पॉइंट ध्यान से उसको समझना है और प्रेक्टिस भी करना है अब हमें आगे का जो पॉइंट है वो नेक्स लेक्चर में समझना है तब तक के लिए आज के दिन यहाँ पर हमने जितने पॉइंट समझाए है उतने पॉइंट का आपको लगातर प्रेक्टिस करते रहना है तो मिलते हैं हम ने बड़ेवाद